हाय, नमस्कार दोस्तों, माताओं, बहनों, फ्रेंड्स, गुरुजनों, सज्जनों, आप सबों का हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल में। आइए आज हम आपके लिए एक कंसेप्ट लाए हैं। कंसेप्ट है जीवन साथी, ठीक है। तो LIC की जीवन साथी हम कैसे ले सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, उसके लिए हम आज डिस्कस करेंगे। मान लीजिए हस्बैंड का नाम मिस्टर एके है और उनकी वाइफ का नाम मिसेज एके है। इनका डेट ऑफ बर्थ है fifth of May nineteen ninety two and से the date of birth of wife is thirty first May nineteen ninety two की उनकी पत्नी का, धर्मपत्नी की उम्र है इकतीस मई उन्नीस सौ बानवे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि दोनों के लिए पॉलिसी ले रहे हैं, ठीक है। तो जो सालाना किस्त बनेगी कि twenty one thousand eight hundred and twenty, इक्कीस हज़ार आठ सौ बीस रुपये और इक्कीस हज़ार आठ सौ बीस रुपये, यानी कि forty three thousand six hundred and forty rupees, है ना, दोनों मिलाकर आपका जाएगा साल का। इसको आप चाहे तो हाफ ईयरली, क्वार्टरली या ईसीएस में भी डाल सकते हैं। अब सजेशन ये रहेगा कि आप ईयरली लें, कि क्योंकि ईयरली में दो परसेंट का रिबेट रहता है फ्रेंड्स, तो आप जब भी किस्तें लें तो ईयरली ही लिया कीजिए, बाकी ठीक है, बाकी आपका जो भी पॉकेट अलाउ करे आप मंथली भी ले सकते हैं, लेकिन इन सब में कोई रिबेट नहीं मिलता है। अब आपने टोटल प्रीमियम पे करे four seventy thousand one hundred यहाँ पे और four seventy thousand one hundred यहाँ पे, टोटल आपका आ गया nine lakh forty thousand two hundred rupees, जो कि आपने LIC को पे किया। पच्चीस साल की पूरी पॉलिसी रहेगी ये और बाईस साल इसमें आपने पे करने हैं, ट्वेंटी टू ईयर, और तीन साल जो है प्रीमियम हॉलीडेज, मतलब आपने कोई प्रीमियम पे नहीं करना है पूरे बाईस साल के बाद तीन साल, यानी कि twenty five, twenty fifth year जैसी पूरी होगी LIC आपको पैसे दे देगी। कितने? अप्रॉक्स थर्टीन लाख इधर और अप्रॉक्स थर्टीन लाख इधर, यानी टोटल मिलाकर के ट्वेंटी सिक्स लैक्स आपको मैच्योरिटी अमाउंट मिलना है, जिस केस में कि आप दोनों ही बिल्कुल अच्छी तरीके से सरवाइव करेंगे, ठीक है। और हमारी दुआ है कि आप बिल्कुल ही आप हेल्दी रहें, स्वस्थ रहें, आप दोनों ही छब्बीस लाख रुपए को एंजॉय करें। आप आगे बढ़ते हैं कि इंश्योरेंस लोग इसलिए लेते हैं कि अगर मैं आज हूँ, कल के डेट में अगर आ, मेरी डेथ हो जाती है, अनफॉर्चुनेट डेथ हो जाती है, तो मेरे फैमिली को एक प्रोटेक्शन मिल जाए। तो ये जो JEEVAN SATHI CONCEPT है इसी पे बेस्ड है भाइयों बहनों, माताओं, मेरे गुरुजनों और मेरे देखने वाले तमाम दर्शकों। इसको आप ध्यान से समझिएगा कि मान लीजिए इन दोनों में से किसी एक की भी अनफॉर्चुनेट डेथ हो जाती है, से वाइफ की या हस्बैंड की, तो क्या-क्या फीचर्स है उस केस में क्या होगा? प्रीमियम स्टॉप्स, आपने प्रीमियम नहीं पे करने हैं, ना तो वाइफ का पे करना है ना हस्बैंड का करना है। किसी एक के डेथ होने पे दोनों की ही प्रीमियम स्टॉप हो जाती है, बंद हो जाती है। अब हमने प्रीमियम भरने का कोई टेंशन नहीं है कि जैसे मान लो मैं सोचता हूँ कि मैं तो अर्निंग हूँ भाई और मेरी वाइफ अर्न नहीं करती, मेरी डेथ के बाद ये पॉलिसी कैसे चलेगी, तो इसको गारंटेड LIC खुद ब खुद दोनों पॉलिसी पे करेगी। आपको इसके प्रीमियम की कोई भी टेंशन नहीं है, बल्कि आपके अकाउंट में जो भी सर्वाइवर बंदा होगा, मतलब सर्वाइवल चाहे हस्बैंड हो या वाइफ हो, उनके अकाउंट में एक्स्ट्रा छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये पर एनम LIC डालेगी और दोनों प्रीमियम भी पे कर देगी। समझ में आ गया यहाँ तक कि अगर दोनों में से किसी एक बंदे की डेथ हो जाती है तो प्रीमियम स्टॉप हो जाएगा और इसको गारंटेड LIC of India अपने साइड से पे करेगी। सर्वाइवर जो भी दोनों में से वाइफ हस्बैंड में से जो भी सर्वाइवल बंदा होगा उसके बैंक अकाउंट में छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये हर साल पॉलिसी की जिस डेट को आपने पॉलिसी लिया हुआ है, जिसको हम डेट ऑफ कमेंसमेंट कहते हैं, तो नेक्स्ट डे से आप उसमें आपका कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा छः हज़ार तीन सौ साठ रुपया पर एनम सालाना, और बाकी दोनों किस्त भी LIC गारंटेड अपने साइड से पे करती है। अब आता है कि ये दोनों में से कुछ भी ना हो तो मैच्योरिटी में हम जो मैच्योरिटी में हमें क्या मिलेगा, तेरह प्लस तेरह यानी कि अप्रॉक्स छब्बीस लाख रुपए हमारे को मैच्योरिटी में मिल जाएंगे। अगर जो किसी एक की डेथ हो जाए तो पूरी पॉलिसी टर्म यानी पूरे पच्चीस साल तक LIC दोनों ही किस्तें, वाइफ और हस्बैंड दोनों की किस्तें LIC गारंटेड खुद ब खुद पे करते रहेगी। LIC सर्वाइवल बंदे के अकाउंट में छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये पर एनम जब तक की टर्म है हमारा पच्चीस साल का, पच्चीस साल तक पे करते रहेगी। और मैच्योरिटी पे अगर मान लो एक बंदे की डेथ हो गई तो वाइफ या हस्बैंड में से जो भी सर्वाइवल बंदा है उसको अप्रॉक्स छब्बीस लाख रुपए अलग से मिलेंगे। मतलब सारी किस्तें LIC पे करते रहेगी वाइफ और हस्बैंड के बदले में, और जो सर्वाइवल बंदा उसके अकाउंट में छः हज़ार तीन सौ साठ रुपया पर एनम भी जाएगा, और ये छब्बीस लाख के अप्रॉक्स आपको मिलने ही मिलने हैं दोनों ही केस में। इसलिए LIC का क्या नाम होता है, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी। हमने क्या देखा आ, माताओं बहनों गुरुजनों सज्जनों कि अगर हम सरवाइव करते हैं दोनों ही वाइफ हस्बैंड तो भी मेरे को छब्बीस लाख मिल रहा है, और अगर आ, कपल में से अनफॉर्चुनेट डेथ हो जाती किसी एक की भी तो भी हमारे सारे टेंशन खत्म, सारा जो इसका प्रीमियम है that will be paid by LIC of India, इसकी गारंटी है, गारंटेड करेगी। जो एक बंदा सर्वाइवल है वाइफ या हस्बैंड में से उसके अकाउंट में छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये पर एनम जाएंगे, और मैच्योरिटी पे ये दोनों ही अमाउंट तेरह लाख प्लस तेरह लाख छब्बीस लाख के अप्रॉक्स हमें मिलना ही मिलना है। अब कुछ सवाल ये रहता है कि अगर मैं सरेंडर करना चाहूँ तो सरेंडर हमेशा ही आ, घाटे का सौदा होता है। मैं हमारी आपसे ये सजेशन रहेगी कि कभी भी आप सरेंडर ना करें, बल्कि आप लोन ले लें। लोन कैसे मिलता है? जब आपकी पॉलिसी पूरी दो साल पूरी हो जाती है उसके बाद आप लोन ले सकते हो, मतलब दो साल या उसके बाद। लोन किस प्रपोर्शन में मिलता है ये डिपेंड करेगा आपकी जो किस्त रहती है और उसमें सरेंडर वैल्यू फैक्टर होता है, उसके हिसाब से आपको लोन मिलता है। ठीक है, तो ये हो गया। अब अब ये सवाल है कि क्या मेरे को जो मैं प्रीमियम पे करता हूँ उसमें इनकम टैक्स बेनिफिट मिलेगा? हाँ जी, ज़रूर मिलेगा।
एट्टी सी के रूल एट्टी सी के तहत आपको इनकम टैक्स बेनिफिट देती है। क्या जो मेरी मैच्योरिटी होगी, जो मेरे को पैसे मिलेंगे, ये इसमें टैक्स से, टैक्स एजम्स मतलब इसमें हमारे को टैक्स में रिबेट मिलेगा? हाँ जी, हंड्रेड परसेंट। ये सेक्शन टेन टेन डी के अंतर्गत जो भी मैच्योरिटी में मिलता है LIC से पैसे, उस पर आपको टैक्स देना नहीं होता है। इस पॉलिसी में हस्बैंड मिस्टर ए के हैं तो इनकी नॉमिनी होगी मिसेज ए के, और वाइफ मिसेज ए के हैं तो इनकी नॉमिनी होंगे मिस्टर ए के। अच्छा, अब एक सवाल ये है कि मान लेते हैं अनफॉर्चुनेटली कभी ऐसा हो कि दोनों ही वाइफ और हस्बैंड अनफॉर्चुनेट डेथ हो जाती दोनों की, उस केस में क्या होगा? उस केस में मित्रों दोनों ही पॉलिसी कंटिन्यू होगी, दोनों में से किसी भी पॉलिसी को पे करने की कोई टेंशन नहीं है। जो हमारे बच्चे होंगे उनको LIC लाख रुपये सालाना, बात ध्यान से सुनिएगा, LIC उनको क्या देगी इस पॉलिसी के अंतर्गत? लाख रुपये साल का, यानी कि लगभग अप्रॉक्स साढ़े आठ हज़ार रुपया मंथली LIC बच्चे को पे करती है। किस क्या सोच के पे करती है कि आप दोनों में से कोई नहीं रहे, ना तो वाइफ रहे ना तो हस्बैंड रहे, तो बच्चे की पढ़ाई कंटिन्यू रहे। आठ हज़ार साढ़े आठ हज़ार रुपया में फिर भी छोटे मोटे स्कूलों में पढ़ाई हो सकती है। तो बच्चों, तो फ्रेंड्स, भाइयों, ये सारे फीचर हमने आपको बताया कि जीवन साथी का कंसेप्ट क्या है, क्या ये पॉलिसी है। बिल्कुल ही आप इस तरह से ले सकते हैं पॉलिसी। पॉलिसी आप जब भी लें, हमारा ये सजेशन रहेगा कि लंबे टर्म के लिए लिए, क्योंकि आपकी एज अभी 25 ईयर है, अभी 30 ईयर है, 30 के बाद आप 25 लोगे तो 55 तक आप सिक्योर्ड हो। और इसी दरमियान बच्चों को सब कुछ की ज़रूरत होती है, हमारी फैमिली को भी सब कुछ की ज़रूरत होती है। तो हम आपको ये सजेस्ट करेंगे कि आप कम से कम 25 साल का टर्म ज़रूर लें। आपने पे करने हैं सिर्फ 22 साल, और टर्म जितना लंबा होता है survival benefit, bonus, loyalty addition वगैरह उतना ही अच्छा हमारे को मिलता है। तो इस केस में हमने देखा कि नौ लाख चालीस हज़ार रुपया पे करने के बाद लगभग थ्री टाइम्स ट्वेंटी सिक्स लैक्स के अप्रॉक्स LIC हमारे को गारंटेड देती है। तो है ना फ्रेंड्स कि ज़िंदगी के साथ भी ज़िंदगी के बाद भी हमारे दोनों ही हाथ में लड्डू हैं। हम अगर रहें तो भी और अगर हम ना भी रहें तो भी, मान के चलिए कि हमने अपने परिवार के लिए 26 लाख रुपए दे दिया। अगर हमने forty three thousand six hundred and forty rupees per annum का किस्त भरा, तो ये मान के चलिए कि हमने परिवार को 26 लाख का फाइनेंशियल प्रोटेक्शन या फाइनेंशियल सिक्योरिटी दे दिया है। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आप लोगों के लिए हेल्पफुल, फ्रूटफुल होगी। आप इससे लाभान्वित होंगे, आप इसका लाभ उठाएंगे। इस तरह की ढेर सारे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए bye bye, thank you, take care.